नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव शर्मा। आप सभी का Krishna classes मंच पर हार्दिक अभिनंदन है। हाल ही में आपने देखा होगा कि mharashtra पॉलिटिक्स पॉलिटिकल क्राइसिस के बाद अंत में एकनाथ शिंदे अपने साथ टोटल 38 विधायक लेके शिवसेना से निकलकर bjp के साथ गठबंधन कर दिया है और इसी के साथ वो मुख्यमंत्री पद पर भी आसीन हो गए हैं। तो इसके साथ ही भी प्रश्न उठता है कि हमारे anti defection जो लॉ है, क्या ये उसका उल्लंघन नहीं है? क्या इसके उस लॉ के विपरीत नहीं गए है? दोस्तों, शिवसेना के जो पहले पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने सुप्रीम कोर्ट ने केस फाइल किया और उन्होंने कहा कि इनके जो विधायक है, इनको विधायक के के पद से निरस्त कर दिया जाए क्योंकि इन्होंने anti defection law का उल्लंघन किया है। परंतु सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये anti defection law का उल्लंघन नहीं है क्योंकि ये सिक्स्थ प्रो हमारे जो anti defection law का जो प्रोविज़न है एक, उसमें बताया गया है कि अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी टू थर्ड के टू थर्ड से ज़्यादा विधायक अगर किसी पार्टी के मर्ज हो जाते हैं दूसरी पार्टी के साथ, तो वो anti defection law नहीं कहलाएगा, दल बदल कानून नहीं कहलाएगा। तो आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे दल बदल कानून क्या है, इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड कि क्यों हमें ज़रूरत पड़ी दल बदल कानून की और इसकी क्या चुनौतियाँ हैं। और अंत में मैं आपको कुछ प्रश्न पूछूँगा, आपको कमेंट सेक्शन में उसके आंसर बताने हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। anti defection law, अगर कोई भी एमपी और एमएलए अपनी पार्टी छोड़ के दूसरे दल में जाते हैं तो anti defection law punish करता है एमपी और एमएलए को। इसे anti defection law को पार्लियामेंट ने टेंथ शेड्यूल में ऐड किया। कौन से अमेंडमेंट से? 1985 में 52 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू इसे 1985 में पार्लियामेंट ने पास किया। इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो राजनीतिक स्थिरता लानी, ताकि गवर्नमेंट बिना अस्थिरता के काम कर सके। दोस्तों, हमारे जो एमएलए और एमपी है उन्हें विशेष अधिकार दिए गए हैं, विशेष राइट या स्पेशल प्रिविलेज दिया गया है। जो हमारे पार्लियामेंट है उनके लिए आर्टिकल 105 में और जो हमारे एमएलए है, विधायक है, उनके लिए अनुच्छेद एक सौ चौरानवे आर्टिकल 194 में दिए गए हैं। जैसे उन्हें फ्रीडम है पार्लियामेंट में स्पीच की, फ्रीडम ऑफ स्पीच उनका एक राइट है। और अगर देखेंगे आर्टिकल रिलेटेड टू डिस्क्वालिफिकेशन, सबसे पहले आर्टिकल 102 ये डिस्क्वालीफाई करेगा या निरस्त करेगा आपके एमपी की जो मेंबरशिप है उसे निरस्त किया जाएगा। आर्टिकल 102 में इसके बारे में बताया गया है। इसमें बताया गया है कि अगर वो मेंटली अनफिट है या इंसॉल्वेंट है, मानसिक रूप से अगर वो असंतुलन है तो उसे निरस्त कर दिया जाएगा। और भी कई प्रोविज़न है, अगर वो वॉलेंट्री गिव करता है अपनी, मतलब खुद वो अपनी मेंबरशिप त्याग करता है रिजाइनेशन के थ्रू, तो उसे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। ऐसे ही सेम प्रोविज़न आपके आर्टिकल 195, 191 में है, जो आपके रिलेटेड है एमएलए से। एमएलए को किस किस उस बेस में डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, जैसे कि आपका मेंटली अनफिट, सेम प्रोविज़न जो आर्टिकल 102 में है वो 191 में है। अब हम देखते हैं, हमने पढ़ा था कि टेंथ शेड्यूल को ऐड किया गया था जिसमें एंटी डिफेक्शन एक्ट पास किया गया था। कौन से अमेंडमेंट एक्ट से? 52 अमेंडमेंट एक्ट 1985। अब हम देखेंगे कि क्या क्या इसमें छूट दी गई है कि जो anti defection law है वो लागू नहीं होगा। सबसे पहले जो प्रोविज़न है इम्पोर्टेंट, सबसे पहले जो प्रोविज़न है ये है आपका as per the 1985 act, a defection by one third of the elected members of a political party was considered a merger. अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के वन थर्ड मेंबर पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी में जाते हैं तो उसे डिफेक्शन कंसिडर नहीं किया जाएगा, दल बदल नहीं माना जाएगा। जैसे कि आपने सॉरी जैसे कि क्या इसमें anti defection law में क्या क्या छूट दी गई है। जब anti defection law 1985 में आया तो इसमें बताया गया था कि अगर डिफेक्शन होता है, दल बदल होता है, वन थर्ड इलेक्टेड मेंबर अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को छोड़ के दूसरी पार्टी में जाते हैं तो उसे दल बदल नहीं, anti defection law कानून लागू नहीं होगा। फिर बाद में 91 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट से जो मैं ये, मेंबर है उसे वन थर्ड से टू थर्ड तक बढ़ा दिया गया है। जैसे ही सेम आप देख रहे होंगे उदाहरण के लिए कि mharashtra पॉलिटिक्स में भी ऐसा ही हुआ कि उसके जो टू थर्ड मेंबर है वो पार्टी छोड़ के गठबंधन कर दिया दूसरी पार्टी के साथ, bjp के साथ, तो उन पे दल बदल कानून लागू नहीं हुआ क्योंकि उनके जो टू थर्ड मेंबर थे 55 जो विधायक उस पर 38 जो विधायक है ये टू थर्ड से भी ज़्यादा अराउंड 75% विधायक आपका गठबंधन कर दिया, इस वजह से उन पे दल बदल कानून लागू नहीं हुआ। इसका एक प्रोविज़न दिया गया है, छूट है ये anti defection law में। और दूसरा है आपका decision on question as to disqualification on ground of defection are referred to the chairman और speaker of the such house which is subject to judicial review. अगर हाउस में आपका डिफेक्शन का केस उठता है तो जो डिसीजन होगा आपका चेयरमैन और स्पीकर का डिसीजन मान्य होगा। डिफेक्शन के केस में आपको चेयरमैन और स्पीकर जो डिसीजन देंगे उनको इंडिपेंडेंट होके डिसीजन देना होगा। अगर उनका डिसीजन गलत पाया जाता है तो जुडिशियल, आपका जुडिशियल रिव्यू किया जाएगा। फिर आपकी सुप्रीम कोर्ट जिंदा है तो वो आपकी जांच पड़ताल करेगी। अगर आपका डिफेक्शन ट्रू पाया गया तो उन्हें anti defection law लागू होगा। अगर डिफेक्शन दल बदल फ्रॉड पाया जाए तो उनकी मेंबरशिप को डिस्क्वालीफाइड नहीं किया जाएगा। However, the law does not provide a time frame within the presiding officer has to decide a defection case. लेकिन जो इसका एक बहुत बड़ा लूप होल है, जो इस, की, इस कानून की जो त्रुटि है, इसमें जो डिफेक्शन है उसको बताया नहीं गया कि कितने दिन के अंदर सुप्रीम स्पीकर और चेयरमैन को आपको डिसाइड करना है कि डिफेक्श-, डिफेक्शन का केस। मान लीजिए कि bjp पार्टी है, उन इस जो स्पीकर होता है मेनली क्या होता है आपका जो रूलिंग पार्टी होती है, गवर्नमेंट का स्पीकर होता है, तो अगर उनकी पार्टी का मेंबर होगा तो वो उसके खिलाफ जो केस होगी वो आपका, उम, लेट, लेट रखेगी, लेट करेगी। अगर कोई दूसरी पार्टी का है, अपनी गवर्नमेंट के विपरीत पार्टी का है, तो केस जल्दी करेगी, जो कि एक काफ़ी बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। इसके बाद what are the grounds for defection. Defection के लिए क्या क्या आपके ग्राउंड्स हैं। सबसे पहले आपका अगर कोई भी मेंबर है अपनी पार्टी वॉलेंट्री गिव अप अपनी मेंबरशिप अगर वो खुद देता है तो उसे डिफेक्शन किया जाएगा। और दूसरा, अगर इलेक्टेड मेंबर, अगर कोई भी इंडिपेंडेंट इलेक्टेड मेंबर दूसरी पार्टी ज्वाइन करता है, मान लीजिए कि कोई आपका इंडिपेंडेंट जीता है और वो बाद में आपका bjp में जुड़ जाता है, तो उस पर anti defection law लागू होगा। परंतु आप पूछोगे कि इंडिपेंडेंट जो होते हैं मेंबर होते हैं वो भी आपके गवर्नमेंट जो आपकी मिनिस्टर होते हैं वो भी मिनिस्टर होते हैं। आपने देखा होगा उत्तराखंड में भी कई मिनिस्टर बने थे इंडिपेंडेंट मेंबर। तो वो कै-, कैसे होता है दोस्तों, इंडिपेंडेंट मेंबर आपका, अ, मिनिस्टर बन सकते हैं, लेकिन वो अपनी जो पार्टी है वो पार्टी ज्वाइन नहीं कर सकते हैं, दूसरी पार्टी के साथ ज्वाइन नहीं कर सकते, लेकिन वो मिनिस्टर गवर्नमेंट फॉर्म में गवर्नमेंट फॉर्म कर सकते हैं। अब हम बताएंगे कि अब इसके बाद आपका थर्ड कौन सा ग्राउंड है डिफेक्शन का। थर्ड है आपका वॉयलेशन ऑफ इंस्ट्रक्शन। अगर वो आपका इंस्ट्रक्शन का वॉयलेशन करता है, जैसे कैसे आपने देखा होगा कि अगर कोई आप सरकार बनती है तो वो जैसे आपका मैं आपको मैं उदाहरण देता हूँ, जैसे आपका पार्लियामेंट में कांग्रेस और bjp की गवर्नमेंट है, तो कांग्रेस के जो जितने भी विधायक है, जितने भी आपके संसद में सदस्य है, अराउंड आपके 50 सदस्य है 545 में से, तो अगर किसी बिल्स के ऊपर वोटिंग हो रही है तो कौन डिसाइड करेगा कि आपको इस उसमें वोट करना है कांग्रेस की तरफ से। तो दोस्तों जो कांग्रेस और bjp है ये अपना एक विप घोषित करती है। विप होता है जो आपको बताएगा कि आपको इस डायरेक्शन में वोट करना है। bjp की तरफ से आपका एक विप होगा, इसी प्रकार से आपका कांग्रेस की तरफ से विप होगा जो डायरेक्शन इशू करेगा कि आपको इसको वोट करना है। दोस्तों जो विप्स होते हैं वो मेनली तीन प्रकार के होते हैं। विप्स तीन प्रकार की जो डायरेक्शन है सॉरी वो इशू कर सकते हैं। पहली डायरेक्शन जैसे आपके एकनाथ शिंदे थे, वो आपके शिवसेना के विप्स विप थे, आपको बोलेंगे कि आपको इस डायरेक्शन में आपको वोट करना है। तो सबसे पहले जो विप डायरेक्शन होती है वो आपको जैसे एकनाथ शिंदे जी बोलेंगे कि आपको मीटिंग्स में प्रेजेंट होना है, कल बिल्स की जो वोटिंग होगी उसके डिस्कशन और मीटिंग्स में आपको प्रेजेंट होना है। और दूसरा विप्स होगा कि आपको ज़रूर प्रेजेंट होना, आपको फोर्स करके बोलेंगे कि आपको ज़रूर प्रेजेंट होना है। और जो तीसरा विप्स होता है आपको बोलेंगे कि कल भी आपको बिल्स, जो बिल्स में आपकी वोटिंग होगी आपको प्रेजेंट होना और वोट करना है। अगर आप थर्ड विप्स का उल्लंघन करते हैं तो आपकी जो मेंबरशिप है वो निरस्त की जा सकती है। सबसे पहले जो विप्स होगा, विप इशू होगा, वो होगा आपको, जो आपका विप होगा वो बोलेगा कि आपको कल वोटिंग में प्रेजेंट होना है और आपको इस इसमें वोट डालना है। और सेकंड विप जो इशू होगा उसमें बोलेगा कि आपको कल प्रेजेंट होना है और इसको आपको कल प्रेजेंट ज़रूर होना है। सेकंड उसमें आपको फोर्स दे के बोलेगा कि आपको इसमें ज़रूर प्रेजेंट होना है। और थर्ड में आपको बोलना है अगर आप प्रेजेंट नहीं हुए तो आपके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। अगर आप इस थर्ड विप का इशू इसका उल्लंघन करते हैं तो आपके खिलाफ आप में anti defection law लागू होगा। ये सेम इसमें बताया गया है। इसकी एक स्टेटमेंट मैं आपको बताता, As a precondition for his disqualification, his abstention from voting should not be condoned by the party or authorized person within 15 days of such incident. जो डिस्क्वालिफिकेशन होएगा उसकी जो कंडीशन है उसे पहली स्टेटमेंट जो मैंने आपको बताई वो सेम वही है, और दूसरी जो स्टेटमेंट है इसके बारे में मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ। As a precondition for his disqualification, his abstention from voting should not be condoned by his party or the authorized person within 15 days of such incidents. मान लीजिए कांग्रेस ने जो अपने जो विप इशू किया था, दिशा निर्देश दिए थे अपने पार्लियामेंट मेंबर को या आपके लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर को, लेकिन उन्होंने उसका अनुपालन नहीं किया, तो इस परिस्थिति में आपका डिफेक्शन लॉ लागू होगा। परंतु अगर कांग्रेस चाहे कि डिफेक्शन लॉ लागू नहीं हो तो पंद्रह दिन के अंदर वो उन पर डिफेक्शन नहीं लगा सकती है, इसमें यह बताया गया है। तो अगला हम देखेंगे कि क्या बताया गया, how defection affect the political system. अब हम चर्चा करेंगे कि डिफेक्शन किस प्रकार से पॉलिटिकल सिस्टम को अफेक्ट करता है। सबसे पहले अफेक्ट करता है normal functioning of the government. It affect the normal functioning of the government. दोस्तों इसके बारे में हमें बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा कि 1967 तक दोस्तों जो ज़्यादातर लगभग आपके पूरे भारत में कांग्रेस का राज होता था। अगर आप नॉर्थ से साउथ जाओगे या ईस्ट से वेस्ट, आपको हर जगह कांग्रेस ही सरकार मिलेगी। लेकिन 1967 के टाइम्स में आपकी कांग्रेस की जो सरकार थी, पहली बार भारत में communist party of India Kerala में बनी थी सरकार, जो नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट थी वो बनी थी। और उसके बाद ट्रेंड शुरू हो गया था आपका दूसरी पार्टी बनने का। तो एक केस है फेमस, गयाराम थे, हरियाणा के फेमस विधायक थे, इन्होंने 10 घंटे के अंदर तीन पार्टी छोड़ दी। सर्वप्रथम ये आपके कांग्रेस पार्टी में थे और कांग्रेस पार्टी छोड़ के ये यूनाइटेड फ्रंट अलायंस में चले गए। फिर आपके थोड़ी देर बाद ये दोबारा जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है कांग्रेस लीडर के साथ, उनके साथ कॉन्फ्रेंस में होते हैं तो सब हैरान रह जाते हैं, हक्के हक्का बक्के रह जाते हैं सब। ये तो यूनाइटेड फ्रंट अलायंस में चले गए थे। तो कांग्रेस के लीडर से प्रश्न पूछा गया कि गयाराम तो यूनाइटेड फ्रंट अलायंस में चले गए, तब वहाँ उनके लीडर कहते हैं गयाराम his now आया राम, गया गयाराम अब आया राम हो गया है। तो ऐसी स्थिति हो चुकी थी देश में, जो इंस्टेबिलिटी अस्थिरता हो चुकी थी, सरकार के लोग लोभ लालच में लोग सरकारें बदल रहे थे जो एमएलए थे। तो इस चीज़ को बचाने के लिए एंटी डिफेक्शन दल बदल कानून को देश पे लाया गया 1985 में। तो धीरे धीरे इसमें सुधार भी हुए और कुछ सुधार की अभी भी ज़रूरत है। तो और दूसरा जो इसका अफेक्ट करता है, ये प्रमोट करता है जो डिफेक्शन होता है, इसके क्या नुकसान होते हैं और किस प्रकार से पॉलिटिकल जो सिस्टम है किससे अफेक्ट करता है। दूसरा जो इसका प्रमोट करता है हॉर्स ट्रेडिंग। हॉर्स ट्रेडिंग क्या होता है दोस्तों, ये फेमस टर्म है, आप देखते होंगे न्यूज़ में काफ़ी। हॉर्स ट्रेडिंग होता है जैसे व्यापार करना, आपके एमएलए एमपी को पैसों के लालच में आपको उनको ख़रीदना और भेजना, पैसों के लाल लोभ लालच में आकर वो अपनी पार्टी छोड़ते हैं। ये भी एक काफ़ी ही दुखद है। What are the challenges with anti defection law? अब क्या क्या चुनौतियाँ हैं आपके एंटी डिफेक्शन लॉ के लिए। सबसे पहले जो चुनौती है कॉन्ट्रोवर्शियल रोल ऑफ स्पीकर। जो स्पीकर होता है आपका, ये आपका गवर्नमेंट पार्टी से होता है, तो जो उसके उनके जो डिसीजन होते हैं मेनली आपके डिस्क्रिमिनेटरी टाइप के होते हैं। तो दोस्तों इसमें बताया है कि दूसरा मैंने आपको अभी पढ़ाया था कि इसमें जो डिसीजन होगा वो कोई भी टाइम बाउंड नहीं होगा कि कितने समय के अंदर आपका डिफेक्शन केस सॉल्व करना है। जो अगर अपनी पार्टी का होगा तो उनके साथ आपका ज़्यादा समय तक डिफेक्शन केस ही नहीं चालू होता है, लेकिन जो आपका दूसरी पार्टी के है अपोजिशन पार्टी, तो उनके जो केस हो फाइल तुरंत कर दिया जाता है सॉल्व। और दूसरा जो डिफेक्शन है, आपने मैंने बताया था आपका नाइन्टी फर्स्ट जो है शेड्यूल है, नाइन्टी फर्स्ट जो अमेंडमेंट है सॉरी, उसके थ्रू आपका टू थर्ड डिफेक्शन हो सकता है, जो कि एक काफ़ी बड़ी चुनौती है। इसका लूप होल्स का यूज़ करके, जैसे आपने शिवसेना ने देखा कि किस प्रकार से उन्होंने पार्टी छोड़ी और दूसरे में जुड़ गए, ये भी एक काफ़ी बड़ा पॉलिटिकली लूप होल है। अब हम देखेंगे कि क्या क्या सजेशन दिए गए anti defection law के प्रति। जैसे आपका इलेक्शन कमीशन है, उन्होंने बताया था कि ए इलेक्शन कमीशन है suggest it should be the deciding authority in defection case. एक डिसाइडिंग अथॉरिटी होनी चाहिए स्पीकर की जगह जो डिफेक्शन के केस आपके सॉल्व करे। और सुप्रीम कोर्ट ने बताया था कि पार्लियामेंट को एक इंडिपेंडेंट ट्रिब्यूनल सेट करना चाहिए जिसमें आपके रिटायर्ड जज हो हायर जुडिशरी की, जो डिसाइड करे आपका केस डिफेक्शन के स्विफ्टली एंड इम्पार्शियली। ट्रिब्यूनल होता है आपका जो विशेष पर्पज़ के लिए बनाया जाता है, जैसा आपका नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल आपके जो इन्वायरमेंट लॉ रिलेटेड जो इशू है वो सॉल्व करेगा। अब हम पैराग्राफ सिक्स के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद क्योटो आपका की आपका क्योतो होलन केस के बारे में चर्चा करेंगे। पैराग्राफ सिक्स बताता है आपका decision on question disqualification on ground of defection. अगर आपका डिस्क्वालिफिकेशन करा जाएगा तो उन आपके पास किसके पास अथॉरिटी है, आपके जो स्पीकर है या चेयरमैन आपके लेजिस्लेटिव हाउस के, उनके पास एक अल्टीमेट अथॉरिटी है, पूरी जो ताकत है वो निहित है इनके अंदर आपके डिफेक्शन और डिस्क्वालिफिकेशन के केस रिलेटेड, जो कि आपके पैराग्राफ सिक्स के क्लॉज वन में बताया गया है। और क्योटो हॉलन केस के बारे में हम डिस्कशन करते हैं दोस्तों। क्योतो हॉलन ये एक क्योते जो हॉलन है वो आपके नागालैंड के एमएलए थे, तीन बार चुने गए थे। इन्होंने इस सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया और सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया कि जो आपका, जिस मैंने आपको पैराग्राफ सिक्स बताया था कि आपके पास अल्टीमेट जो पावर थी आपके डिसीज स्पीकर के पास है, और उस टाइम ये नहीं बताया गया था कि इसमें जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। तो उन्होंने पूछा था कि इसमें कि जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, तो उन्होंने डिसीजन दिया कि जो स्पीकर का जो डिसीजन है और जो चेयरमैन है वो एक उनको इंडिपेंडेंट होकर काम करना चाहिए और अपनी पार्टी से उठ के ऊपर उठकर एक भारत की जो डेमोक्रेटिक वैल्यू है उसे बचाने के लिए अपना डिसीजन देना चाहिए। अगर वो डिसीजन आपका डिस्क्रिमिनेटरी होता है तो उनके खिलाफ जुडिशियल रिव्यू आप सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं, जुडिशियल एक्टिव हो जाएगी। अगर कोई डिस्क्रिमिनेशन होता है तो जुडिशियल के पास आप जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में। तो दोस्तों अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछता हूँ। सबसे पहले आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि anti defection law कौन से एक्ट से पास हुआ और पहले स्पीकर कौन थे आपके लोकसभा के, और आपको बताना है कि कौन से अमेंडमेंट एक्ट से आपका anti defection law भारत में लागू हुआ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।